हे गाइस, कैसे हो आप सब लोग? तो आज हम आपकी एक बहुत ही अच्छी प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं, जो आप लोग हमेशा कंफ्यूज रहते हो ये सोच के कि सात Lakh ke Andar में कौन सी बेस्ट कॉम्पैक्ट एसयूवी है जो लें। मार्केट में तीन चार कॉम्पिटिशन्स हैं ऑलरेडी। बेस्ट कार जो अंडर 7 Lakh में अगर मैं बात करूँ, निसान, रेनो या टाटा, तीनों ने एग्रेसिव कंपटीशन दिया है एक दूसरे को और ये मार्केट में मतलब इन लोगों ने धूम मचा रखी है। रेनो की आती है Kiger, निसान की आती है Magnite और टाटा की आती है पंच। ये तीनों गाड़ियाँ धड़ल्ले से बिक रही है। हालांकि पंच ने तो रिकॉर्ड ही तोड़ दिया, जब से वो लॉन्च हुई है टाटा को उसने ऊपर ही बना दिया है। हालांकि नो डाउट गाड़ी भी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी की चीज़ें यूज़ की गई है। तो चलिए फिर बताते हैं आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए और कौन सी नहीं। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, हम आपको इसमें बताएंगे कि कौन सी गाड़ी आपको कंसिडर करनी चाहिए किस पर्सपेक्टिव्स की वजह से। ठीक है, चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज़, सबसे पहले आती है टाटा की पंच। तो टाटा की पंच जैसा कि आप सबको पता है वो छोटी बेबी हैरियर लोग कहते हैं उसको, क्योंकि कहीं ना कहीं सिमिलर इम्पैक्ट 2.0 डिज़ाइन से इंस्पायर्ड है वो और काफ़ी सही लगती है। मतलब इसी सेगमेंट में इसी सेम बॉडी साइज़ में एक आती थी के you we hundred, आपको याद होगी, जो कि बहुत ही अजीब लगती थी, फ्रॉगी डिज़ाइन था, गंदी सी लगती थी। बट अब जो ये टाटा की जो पंच आई है, शुरू में हमें लग रहा था शायद नहीं अच्छी होगी, बट टाटा वालों ने डिज़ाइन में काफ़ी अच्छा काम किया है। ओवरऑल गाड़ी बहुत अच्छी लगती है। बस एक आध जो मिस्टेक्स इसके लगते हैं, जो नीचे से वो थोड़ा ब्लैकआउट ज़्यादा कर दिया उसको, अगर टाटा नेक्सॉन की तरह उसमें थोड़ा सा एक सिल्वर टच या एक ग्रे टच या सिल्वर टच दे देते तो वो पूरा जो नीचे से जो एरिया जो पूरा ब्लैक लगता है, बहुत लोगों को नहीं पसंद है आप में से, आप सारे लोग, हालांकि वो एक सब्जेक्टिव चॉइस है, आपकी मर्ज़ी है, आपको पसंद है नहीं पसंद है, लेकिन उसको चेंज भी कर सकते हो। अभी टाटा ने क्या किया है कि एक्सेसरीज दे रहे हैं जो 3500 की आती है आगे की, 3500 की आती है पीछे की, तो उसमें क्या है वो सिल्वर कलर से हो जाएगा। तो जैसे आप टाटा नेक्सॉन में देखते हो ना, नीचे जो आगे नीचे बम्पर के पास वो सिल्वर कलर का होता है, पीछे सिल्वर कलर का होता है, तो काफ़ी अच्छा लगता है, तीन टोन में लगने लगती है गाड़ी। वैसे ही Tata Punch में भी टाटा वाले दे रहे हैं इस वक्त, तो आप एक्सेसरीज के तौर पर लगा सकते हो। ओवरऑल जो अगर मैं बात करूँ Tata Punch की, तो Tata Punch में पहले मैं बात करूँगा बेस्ट चीज़ की। सबसे बेस्ट है क्योंकि इसका जो प्रेजेंस है वो पूरा प्रॉपर एसयूवी टाइप है, तो इसका प्रेजेंस कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा होता है compare to all other cars in this segment. वहीं जैसे Renault Kiger है या Nissan Magnite, ये मोर कार लाइक लगती हैं नॉट कंपेयर टू पंच, क्योंकि Punch more SUV like car लगती है। ठीक है, सिमिलरली इसका जो केबिन है, इन तीनों में सबसे स्पेशियस केबिन Tata Punch का ही है। इसके अपराइट पिलर्स, विंडोज़ और इंटीरियर की क्वालिटी, एयरी विंडोज़, काफ़ी प्रीमियम फील होता है, काफ़ी अपराइट फील होता है, ऐसा लगता है कोई अच्छी गाड़ी में आप बैठे हो। और इसके अलावा जो टाटा हमेशा से पॉपुलर है, इनकी ride quality, comfort, seat comfort, आप मतलब हज़ार किलोमीटर तक चले जाओ आपको थकान नहीं फील होगी, इतनी कंफर्टेबल सीट होती है इनकी। नो डाउट, इसमें कोई डाउट नहीं है। आप अगर आपको आपकी प्रायोरिटी है गाड़ी लेने की जिसमें कंफर्ट चाहिए, आप आँख बंद करके 7 Lakh ke Andar Tata Punch खरीद लो, इसका सबसे बेस वाला वेरिएंट। अब Nissan Magnite की हम बात करते हैं। देखिए Nissan Magnite without any doubt modern looking design काफ़ी अच्छी लगती है, एसयूवी नहीं फील कराती है, कार जो कि एक बड़ी कार, अच्छी बोल्ड कार टाइप फील कराती है, एसयूवी नहीं फील कराती। ये एक डिफरेंस है मेजर पंच और मैग्नाइट के बीच में। इसका केबिन भी काफ़ी स्पेशियस है, काफ़ी अच्छा फील कराता है, एरी है, सीट्स जो है काफ़ी लार्ज इनफ है, तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं गाड़ी में। इसका जो पावर ट्रेन ऑप्शन है वो भी ठीक है क्योंकि इसमें टर्बो और नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन दोनों आ जाते हैं। इसमें इंजन ऑप्शन दोनों हैं, पहला तो नेचुरल एस्पिरेटेड भी आता है, दूसरा टर्बो भी आता है। हालांकि टर्बो जो है थोड़ा कॉस्टलियर है, तो आप जब उसकी बात करते हो तो आपको obviously there are other option, Nexon, Kia Sonet, और उसकी बात हम अगले वीडियो में करेंगे। अभी के वीडियो में हम आपको बताते हैं कि जो बेस्ट है आपको ओवरऑल नेचुरल एस्पिरेटेड 7 Lakh ke Andar में आप इसको ले सकते हो। तीसरा, इसका ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो भी काफ़ी अच्छा है इस सेगमेंट में, कहीं ना कहीं, हालांकि सबका बराबर ही है लगभग लगभग। चौथा जो है, ये गाड़ी 4 स्टार रेटिंग के साथ आती है, हालांकि Punch comes with a 5 star rating, but हाँ अगर आपको ओवरऑल एक बढ़िया पैकेज चाहिए तो आप Nissan Magnite भी कंसिडर कर सकते हो। इसकी कुछ चीज़ें हैं जो हैं जो नेगेटिव हैं, वो स्पेशली इसकी जैसे स्टीयरिंग है वो ऐसा फील, मतलब आप जब चलाओगे तो आपको फील नहीं होगा कि मतलब आप गाड़ी को चला रहे हो, काफ़ी अनरेस्पॉन्सिव सी फील कराती है। इसकी जो हाई स्पीड राइड है वो भी इतनी अच्छी नहीं है कि मतलब आप ये करो कि हाँ काफ़ी अच्छा चलाने पे फील हो रहा है। हाई स्पीड में भी थोड़ी अनस्टेबल सी लगती है। तीसरी जो गाड़ी है हमारी लिस्ट में वो है रेनो की Kiger. अब देखिए Kiger रेनो कहीं नहीं जाने वाली, निसान भले चली जाए, दोनों सिस्टर कंपनीज ही हैं, लेकिन रेनो पूरे वर्ल्ड में अच्छा कर रही है। रेनो अभी रहेगी कुछ टाइम तक इंडिया में, अभी इसका फ्यूचर ठीक है। हालांकि इनकी भी सेल्स काफ़ी डाउन है, इनकी क्विड की सेल बहुत ही डाउन लास्ट मंथ तो 89 पीस ही बिकी थी इनकी एज़ पर द रिपोर्ट्स, और 89 टू 100 के पीस के अराउंड ही बिकी थी, जो कि इनकी बेस्ट सेलिंग कार हुआ करती थी क्विड। बट हाँ ओवरऑल जो आपकी Kiger है बहुत ही अच्छा पैकेज साबित होती है गाड़ी में। आ, जो इसकी बेस्ट चीज़ है कि इसका जो है बी एस सिक्स का फ़ेज़ टू इसमें भी आ गया, जैसे पंच में आया है B S six phase two. इसका भी बेस्ट पार्ट ये है कि सेम चेसिस पे है मैग्नाइट और Kiger, तो ये भी 4 स्टार रेटेड कार है, तो मतलब मजबूती की तो कोई टेंशन ही नहीं है। ब्रेजा भी 4 स्टार में आती है तो ये भी आपको 4 स्टार में ले क्या ही लोगे, मारुति की गाड़ी से तो बढ़िया है टेक्निकली बताएं तो। उसके बाद इसकी जो परफॉर्मेंस है वो मतलब अच्छी है, इसमें कई सारे पावर ट्रेन्स मिल जाते हैं आपको, eco, sports and city mode, तो वो आप कहीं ना कहीं जो नेक्सॉन में मिलता है ये फीचर पंच में नहीं मिलता, जो नेक्सॉन में मिलता है ये फीचर पंच में नहीं मिलता, वो आपको इसमें मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं आप अपने हिसाब से पावर एडजस्ट कर सकते हो, पावर निकाल सकते हो। इसकी सिटी मनूवर है वो काफ़ी अच्छा है, आप इसको बहुत ईजिली चला सकते हो। स्टीयरिंग काफ़ी लाइट है और कॉम्पैक्ट है, मतलब क्योंकि गाड़ी तो ऑब्वियसली कॉम्पैक्ट एसयूवी है तो काफ़ी ईजिली आप इसको सिटी में चला सकते हो। आपको लगता है कि नहीं इन तीन गाड़ियों के अलावा भी कोई और गाड़ी है जो हमें कंसिडर करना चाहिए, आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि वो कौन सी गाड़ी है, हम आपको उसके बारे में रिव्यू बताएंगे कि आप वो लेना चाहिए आपको या नहीं। ये वीडियो था स्पेसिफिकली कॉम्पैक्ट एसयूवी के लिए। तो यहाँ पे कॉम्पैक्ट एसयूवी में हमारे समझ से यही तीन गाड़ियाँ थीं जो फिट हो रही थी परफेक्टली 7 Lakh के अंदर, वो हम आपके लिए कंसिडर करके यहाँ पे लाए हैं। आप इसको देख सकते हो, बेस्ट है, गो फॉर Tata Punch. अगर आपको कुछ और कंसिडर करना है go for Renault, Renault Kiger, don't go for Nissan Magnite. आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Good bye.